Hello friends, welcome you to your study channel Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं हिंदी मॉडल टेस्ट पेपर, जो प्लेटफॉर्म वॉल्यूम टू का फर्स्ट practice सेट है। जैसा कि आप जानते हैं कि हिंदी आपके एग्जाम में क्वालिफाइंग पेपर है, बट इंपॉर्टेंट भी है। अगर आप हिंदी में क्वालिफाई नहीं करेंगे तो आप रिजेक्ट हो जाएंगे। तो आइए देखते हैं हम यहाँ प्लेटफॉर्म के बुक में पांच मॉडल टेस्ट पेपर दिए हुए हैं। एक एक करके ये सारे मॉडल टेस्ट पेपर का सॉल्यूशन आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। और जीएस का सॉल्यूशन, जीएस का सीरीज आप हमारे देखने के लिए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर कीजिए जो कि बिहार मेंस दरोगा का मेंस एग्जाम देने वाले हैं, ताकि उनकी प्रिपरेशन में उनकी हेल्प हो सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। यहाँ देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कहता है, भाषा संरचना में अपेक्षित भाषा के प्रमुख अंग होते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भाषा संरचना संरचना में अपेक्षित अंग भाषा के दो प्रमुख अंग होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देवनागरी लिपि के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो पहला कथन क्या कह रहा है, देवनागरी में एक ध्वनि के लिए एक ही प्रतीक होता है, ये सही है। दूसरा क्या कह रहा है, देवनागरी में विदेशी ध्वनियों को व्यक्त करने की क्षमता होती है, तो ये भी सही है। जैसा हमने पढ़ा है देशज विदेशज शब्द आपने पढ़े हैं, तो विदेशज शब्द क्या होते हैं, तो वही जो दूसरे भाषा के शब्द को हमने हिंदी में अपना लिए गए हैं, it means ये भी सही है। देवनागरी में विदेशी ध्वनियों को व्यक्त करने की क्षमता होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, first and second. देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं, कोई भी भाषा किसी भी लिपि में लिखी जा सकती है, इस कथन पर आपकी राय है कि? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यह बहुत हद तक संभव है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्थ नंबर क्वेश्चन कह रहा है, भाषा और लिपि के बीच में एक निश्चित संबंध होता है। तो ये सही है, भाषा और लिपि के बीच में एक निश्चित संबंध होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल कितनी संख्या होती है? तो हिंदी वर्णमाला में स्वर दस होते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। स्वर किसे कहते हैं? अ आ ई ई उ ऊ ए ए ओ औ, ये टोटल कितने हो गए? टेन हो गए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में व्यंजन की कुल कितनी संख्या होती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी थर्टी थ्री होता है। जैसे क ख च छ ज ज हो गया, ट ठ ड ढ हो गया, ये सारे क्या हैं? व्यंजन हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन क्वेश्चन कह रहा है, हिंदी वर्णमाला में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी होती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी फोर्टी फोर।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी वर्णमाला में अयोग्य बाह्य वर्णों की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो। तो ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है? Option number C. Next question है नाइन, कौन से शब्द में र अन्य से भिन्न है? तो देखिए ऑप्शन क्या क्या है, कर्म, कर्म है, एक है क्रम, एक है कर्म, दूसरा करण और तीसरा क्या है, ड्रामा। सब में र है, तो ये एक दूसरे से कौन सा भिन्न है? तो ये हो जाएगा बी, ऑप्शन नंबर बी क्या कह रहा है, कर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन नंबर क्वेश्चन देखिए, तालव्य व्यंजन है, तो तालव्य व्यंजन कौन सा है? ये अब इसका सही आंसर हो जाएगा बी, च छ ज। यहाँ कंफ्यूज मत कीजिएगा कि तालव्य त थ द ध होगा, नहीं, तालव्य व्यंजन कौन सा होता है, च छ ज झ। अब जैसे कि क ख ग घ है वो कंठ व्यंजन है, च छ ज ज हो गया वो तालव्य व्यंजन है, ट ठ ड ढ हो गया वो मूर्धन्य व्यंजन कहते हैं इसे, त थ द ध को दंत व्यंजन कहते हैं और प फ ब भ को ओष्ठ। ये जैसे हम बोलते हैं, जैसे क ख ग घ है, कंठ से बोलते हैं तो इसे कंठ व्यंजन कहते हैं। और तलब च छ ये तालु से बोला जाता है तो इसको तलव्य व्यंजन कहेंगे। ट ठ ढ ये मूर्धन्य व्यंजन इसे कहते हैं। त थ द दांत से होता है, यूज हो रहा है इसका, तो इसलिए दंत कहते हैं। प फ ब है ये ओट्स से हो रहा है इसलिए इसको ओट्स व्यंजन कहते हैं। तो ये आप इन चीज़ों से आपको याद रहेगा, ध्यान में रहेगा। तो टेन नंबर क्वेश्चन का सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, च छ ज झ को हम तालव्य व्यंजन कहते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, वर्ण। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ज्ञ को सॉरी ज्ञ को वर्णमाला में माना जाता है, तो ज्ञ को क्या बोलते हैं वर्णमाला में? हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। टोटल संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? चार होते हैं। चार कौन कौन से होते हैं? छ, त्र, ज्ञ और श्री। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, अल्प प्राण ध्वनियों का समूह कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या है? च छ और सॉरी च ज और ज्ञ है अल्प प्राण ध्वनियों का समूह। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब है देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, कौन वर्ण ओष्ठ नहीं है? तो अभी हमने ओष्ठ के लिए क्या पढ़ा है, प फ ब भ ये सारा ओष्ठ व्यंजन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन ये उ जो है ये आ हो गया, वो क्या हो गया, ओष्ठ व्यंजन नहीं है, ओष्ठ नहीं है, क्योंकि आ क्या है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, मत मतैज्ञ का संधि विच्छेद क्या होता है? तो मतैज्ञ का संधि विच्छेद होगा मत जोड़ एक के, ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ये क्या है? बाध्य गमन का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बधु जोड़ आगमन, option number C. Next question, question number seventeen क्या कह रहा है? पुत्रेषणा शब्द से संधि का प्रकार बताइए। तो इसका अगर विच्छेद करके देखिए तो ये हो जाएगा आपका वृद्धि संधि हो जाएगा। वृद्धि संधि में होता क्या है? वृद्धि संधि अ और आ अगर ए और ए से मिलते हैं तो ए बनाते हैं, तो इसको वृद्धि संधि कहते हैं। जब लास्ट में अ और आ है और वो मिलके मिलते हैं ओ और औ से तो वो औ बनाते हैं। जैसे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है हमारा, परमौषध, परमौषध शब्द में कौन सा संधि विच्छेद है? तो इसका अगर संधि संधि है तो इसका संधि विच्छेद अगर कीजिएगा तो परम जोड़ औषध होता है। परम मतलब परम में म के लास्ट में आ आ रहा है, औषध पर आ और औ जोड़ के औ बनता है, परमौषध। तो ये क्या है आपका? वृद्धि संधि है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आप देखिए नाइनटीन क्वेश्चन क्या कर रहा है, सदैव शब्द में संधि का कौन सा प्रकार है? अब सदैव शब्द को देखिए तोड़ के इसका विच्छेद करके देखिए तो सदा जोड़ ऐब होता है, यहाँ आ हो गया और ए, तो ये मिलके क्या हो जाएगा? ऐब, ए बनेगा। तो ये हो गया सदैव। देखिए यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उपसर्ग का प्रयोग कहाँ होता है? तो उपसर्ग सब जानते हैं, उपसर्ग का प्रयोग क्या होता है? आगे में होता है और प्रत्यय लास्ट में लगता है। तो देखिए शब्द के मध्य में गलत है, शब्द के अंत में तो प्रत्यय होता है, शब्द के आदि में तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, उत्कर्ष शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत। उत प्लस कर्ष होता है, तो उत क्या है आपका? उपसर्ग लगा हुआ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, उपसर्ग को कहते हैं मध्य प्रत्यय नहीं, अंत में भी नहीं, आदि प्रत्यय कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए next question, question number twenty three, जय शब्द में कौन सा उपसर्ग लगाने पे वह जय के विलोमार्थक बन जाएगा? जय का विलोम क्या होता है? अजय होता है। तो इसमें कौन सा शब्द लगेगा? तो अ लगने पे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए ट्वेंटी फोर क्या कहता है, अनिश्चित शब्द में कौन सा प्रत्यय आ सकता है? तो अनिश्चित शब्द में कौन सा आ सकता है? अनिश्चितता ता है, ये प्रत्यय आ सकता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी फाइव, सांस्कृतिक में प्रत्यय है, तो सांस्कृतिक इक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इक।
अब जैसे देखिए एक प्रत्यय में क्या, दैनिक, वैज्ञानिक, वैदिक, लौकिक, ये सब में क्या है, कौन सा प्रत्यय यूज हो रहा है, एक प्रत्यय यूज हो रहा है। अब देखिए next question, question number twenty six, विचार शब्द में एक प्रत्यय लगाने पे कौन सा शब्द बनेगा? तो यहाँ देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा वैचारिक। तो सही है आंसर ए है, वैचारिक। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, अंकुरित शब्द में प्रत्यय है, कौन सा प्रत्यय है अंकुरित शब्द में? तो इसमें हो जाएगा इत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इत है। अब जैसे इत प्रत्यय लगता है अंकुरित, अंकुर प्लस इत हो गया, फलित, हर्षित, इन सब में कौन सा प्रत्यय यूज हुआ है? इत प्रत्यय, इत प्रत्यय यूज हुआ है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्न में से कौन सा अरबी शब्द है? तो अरबी शब्द कौन सा है? अदालत। बाकी शब्द क्या है? देशज है, बाल्टी, मिस्त्री, ये सब देशज शब्द हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। विदेशज शब्द, जैसे देशज में क्या है, देशज जो देश में जन्मा हो, विदेशज जो विदेश में जन्मा हो। जैसे विदेशज शब्द कौन कौन से होते हैं? अरबी है, फारसी, अंग्रेजी, तुर्की, पुर्तगाली, ये शब्द क्या है? विदेश, विदेशज शब्द कहते हैं। ये क्या है? विदेश के शब्द हैं जो हमारे मूल विदेशी, ये विदेशी मूल के परस्पर संपर्क में आने का कारण हमारे यहाँ प्रचलित हो गए हैं, इसीलिए इनको विदेशज शब्द कहते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या कह रहा है, उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद को किसी अन्य नाम से भी जाना जाता है। तो इसका हो जाएगा जैसे उत्पत्ति के आधार पे कहते हैं, उत्पत्ति के आधार पे या स्रोत के आधार पे या इतिहास से, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इतिहास। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी, व्याकरण के आधार पे शब्दों के भेद होते हैं। तो व्याकरण के आधार पे शब्दों के दो भेद होते हैं, विकारी और अविकारी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, A and B दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्न में से कौन सा शब्द संकर शब्द है? अब संकर शब्द कहते किसको हैं? दो भिन्न स्रोतों से आए शब्दों के मेल से बने नए शब्द को संकर शब्द कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए टिकट घर, दो अलग अलग शब्द के मेल से बना है, टिकट एक अलग चीज हुआ और घर एक अलग चीज हुआ, इन दोनों के मेल से जो शब्द बना है इसको ही हम क्या कहेंगे? संकर शब्द। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ध्यान रखिएगा संकर शब्द किसको कहते हैं? दो भिन्न स्रोतों से आए शब्दों के मेल से बने नए शब्दों को संकर शब्द कहते हैं। क्लियर है? अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, दुखी में कौन सी संज्ञा है? दुखी क्या है? ये भाव को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो भाव दुख, दुख, ये दुखी है या वो सुखी है, किसी के भाव को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसका क्या हो जाएगा? भाववाचक संज्ञा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए नेक्स्ट क्या कर रहा है, गुलाब फूलों में श्रेष्ठ है, वाक्य में कौन संज्ञा है? गुलाब, तो ये क्या हो जाएगा? उत्तम वाचक संज्ञा हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, कोमलता में संज्ञा संज्ञा है, तो कोमलता भी क्या है, भाव को रिप्रेजेंट कर रहा है। जैसे किसी भी भाव, गुण, दशा आदि को ज्ञान कराने वाले शब्द को हम क्या कहते हैं, भाववाचक संज्ञा कहते हैं। तो कोमलता भी क्या हो गया आपका, भाववाचक संज्ञा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फाइव, गुलाब अच्छा लड़का है वाक्य में कौन सा संज्ञा है। अब लड़का है तो लड़का कहने से सारे लड़के का बोध हो रहा है, मतलब ये क्या है, जातिवाचक। और किसी नाम रहता है, किसी का नाम बोला जाए तो वो क्या हो जाता है, व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लड़का कहने से लड़का बोल दिए या लड़की बोल दिए तो ये क्या हो जाएगा। अगर जैसे देखिए समझने के लिए जातिवाचक और व्यक्ति, अगर हम पहाड़ बोल रहे हैं तो क्या हो जाएगा, वो जातिवाचक, सारे पहाड़ के बारे में बात किया जा रहा है। अगर वही हिमालय बोलेंगे तो क्या हो जाएगा, वो किसी पार्टिकुलर का कह रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, व्यक्तिवाचक हो जाएगा। तो देखिए थर्टी फाइव का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जातिवाचक हो गया। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन वही है, निम्न में से कौन सा शब्द जातिवाचक नहीं है। पंखा कहने से पंखा से पता नहीं चल रहा है, सारे पंखे सीलिंग फैन हो या कुछ भी हो। तो पर्वत कहने से सारे पर्वत हो गए, सारे पर्वत का हो गया, नीलगिरी, अरावली, हिमालय, सारे पर्वत हो गए, तो ये भी क्या है, जातिवाचक हो जाएगा। गाय भी लाल, पीली, हरी, भूरी सारी गाय वो अपने एक जाति को रिप्रेजेंट कर रही है, तो ये भी क्या हो जाएगा, जातिवाचक हो। लेकिन हिमालय एक ही है वो, तो वो क्या हो जाएगा, व्यक्तिवाचक हो गया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए थर्टी सेवन क्वेश्चन क्या कर रहा है, आप यहाँ क्या कर रहे हैं। उपरोक्त वाक्य में रेखांकित शब्द का सही व्याकरणिक परिचय क्या है। तो ये क्या है, आप क्या कर रहे हैं, किसी संज्ञा के बदले में आया है, किसी को हम बोल रहे हैं आप क्या कर रहे हैं, मतलब किसी पर्सन को हम बोल रहे हैं तो उसके बदले में हम क्या यूज कर रहे हैं, आप यूज कर रहे हैं। तो संज्ञा के बदले में अगर हम किसी चीज का यूज करते हैं तो वो क्या होता है, सर्वनाम कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सर्वनाम। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, किस समूह में सभी सर्वनाम प्रश्नवाचक हैं। अब प्रश्नवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं? प्रश्नवाचक, प्रश्न करने के लिए प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम शब्दों को हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। तो यहाँ ऑप्शन से देखिए, कौन, क्या, किसने, ये सारे क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम है। हम प्रश्न कर रहे हैं कौन से या क्या या किसने से, हम यहाँ पे क्या करते हैं, प्रश्न कर रहे हैं। तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब सर्वनाम के पूछा जाए तो कितने भेद होते हैं, तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक, जिसमें स्त्री पुरुष के नाम के बदले जो आता है उसे हम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे यह, वह, ओ, आप। निश्चयवाचक, निकट या दूर के व्यक्तियों या वस्तुओं को निश्चयात्मक संकेत जिन शब्दों से व्यक्त होता है वह निश्चयवाचक होता है। जैसे यह, यह पेन मेरी है, मतलब यह जो पेन के बदले में आ रहा है तो ये यह क्या हो जाएगा आपका निश्चयवाचक सर्वनाम यहाँ पे होगा। अब संबंधवाचक अनिश्चयवाचक की बात करा जाए तो किसी निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता है, जैसे कोई ले गया, कोई पता नहीं है कि किसके बारे में बात किया जा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। कुछ तो यहाँ था, मतलब यहाँ पे कुछ क्या हो गया आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो गया। अब देखिए निजवाचक सर्व निश्चय ये संबंध सॉरी संबंधवाचक सर्वनाम, जिस सर्वनाम से किसी दूसरे सर्वनाम से संबंध स्थापित किया जाए उसे हम संबंधवाचक कहते हैं। प्रश्नवाचक हमने बता ही दिया कि प्रश्न करने के लिए प्रयुक्त होने वाले सर्व सर्वनाम शब्दों को प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। नेक्स्ट है छठा टाइप है निजवाचक। तो निजवाचक जैसे आप स्वतः खुद, ये जो खुद के बारे में जो सर्वनाम हम यूज कर रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी नाइन देखते हैं। बुद्धि और संसार संज्ञा शब्दों में एक एक प्रत्यय जोड़ने के से विशेषण शब्द बनेंगे, तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, बौद्धिक और संसारिक। बौद्धिक में भी एक लगा है लास्ट में प्रत्यय, और संसारिक संसार में एक लग के संसारिक हुआ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, जवाब संज्ञा में क्या विशेषण, जवाब संज्ञा से क्या विशेषण बनेगा, तो जवाब से क्या बनेगा, जवाबी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, संज्ञा से निर्मित विशेषण नहीं है। ये सारे विशेषण दिए हुए हैं जो कि संज्ञा से नहीं बने हैं, तो क्या हो जाएगा, कौन सा है, धार्मिक धन से धार्मिक बना है, धनी धन से धनी बना है, लालची लालच से लालची बना है, हसोड़ हंसना से हसोड़ बना है। तो हंसना क्या है, क्रिया है, तो ये क्रिया से क्रिया से विशेषण बना है, तो ये क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा डी हसोड़। अब देखिए फोर्टी टू क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित शब्दों में से संज्ञा शब्द से बना विशेषण छाटिए। तो निम्नलिखित शब्द में कौन कौन से हैं, ऊपरी, सुअक्कड़, कमाऊ, सुगंधित। क्या कह रहा है, संज्ञा से बना शब्द, तो ऊपरी क्या हो जाएगा, सुगंध से क्या बना है, सुगंधित बना है, सुगंध क्या है, संज्ञा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए नेक्स्ट फोर्टी थ्री, संज्ञा शब्द से बना विशेषण, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लखनवी। हसोड़ हंसना से, भुलक्कड़ भूलने से बना है, चालू चलना ये, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लखनवी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टी फोर, संज्ञा शब्द इतिहास उपेक्षा और मूल शब्द संज्ञा शब्दों के सही विशेषण विकल्प छाटिए। इतिहास से क्या हो जाएगा, ऐतिहासिक, और उपेक्षा से क्या हो जाएगा आपका, उपेक्षित। तो यहाँ पे देखिए सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ऐतिहासिक और उपेक्षित।
उपेक्षा से। तो इसका ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब नेक्स्ट देखिए फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, डाकिया चिट्ठी लाया वाक्य में क्रिया का कौन सा भेद प्रयुक्त हो रहा है? तो इसमें क्या हो रहा है? सकर्मक क्रिया हो रहा है। सकर्मक क्रिया कहते हैं किसको है? जिस क्रिया के साथ कर्म हो। अब देखिए डाकिया चिट्ठी लाया, क्या लाया है? लाया यहाँ कर्म है, और क्या लाया है? चिट्ठी। चिट्ठी क्या है आपका? सॉरी, लाया आपका क्रिया है, और क्या लाया है? चिट्ठी लाया है। तो चिट्ठी क्या है आपका? कर्म है। तो यहाँ पे क्रिया के साथ क्या है? कर्म जुड़ा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा? सकर्मक क्रिया हो जाएगा। और अकर्मक जिसके साथ कर्म जुड़ा नहीं होता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, मैं नहा धोकर नाश्ता करूंगा, इस वाक्य में क्रिया है, तो ये उसमें क्रिया है कौन सा है? पूर्वकालिक क्रिया। मतलब जब कर्ता एक क्रिया को समाप्त कर दूसरी क्रिया करने का प्रारंभ करता है तो पहली क्रिया को क्या कहते हैं? पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। ये कह रहा है मैं नहा धोकर, पहले नहाऊंगा धोऊंगा उसके बाद नाश्ता करूंगा, मतलब नहाना धोना क्या हो जाएगा आपका? पूर्वकालिक क्रिया हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, राजेश पुस्तक पढ़ता है, तो इसमें कौन सा क्रिया है? तो सकर्मक है, क्योंकि राजेश पढ़ता है, राजेश क्या है आपका? कर्ता है, पुस्तक क्या हो गया? कर्म, और पढ़ना क्या हो गया आपका? क्रिया। तो यहाँ पे कर्म है क्रिया के साथ, तो ये हो जाएगा सकर्मक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सकर्मक क्रिया। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी एट, पूर्वकालिक क्रिया के लिए सही विकल्प चुनिए। वह फुटबॉल खेलता है, ये एक क्रिया की बात हो रही है। वह चालक, वह चालाक निकला, ये भी नहीं। वह खाना खाकर सो गया, पहले खाना खाया, खाना खाना भी क्रिया है, सोना क्रिया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया किस वाक्य में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सरिता ने सब्जी खरीदी। ये अब फिफ्टी क्वेश्चन हमने अभी तक कर दिए हैं, नेक्स्ट के फिफ्टी क्वेश्चन आपको सेकंड वीडियो में मिल जाएंगे। तो अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया तो इसको एक लाइक जरूर कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Bihar Daroga के जीएस के क्वेश्चन का मॉडल टेस्ट पेपर हमारे चैनल पे उपलब्ध हैं, आप जरूर जाके वहाँ देखें, आपके प्रिपरेशन में बहुत हेल्प मिलेगी। Thanks for watching.